हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं Sunil Kumar स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल cracker gs academy में। मैं यहां पर अगर बात करें दोस्तों तो हम लोग यहां पे इंडियन ज्योग्राफी की सीरीज कर रहे थे, ठीक है। तो अगर हम इंडियन ज्योग्राफी के अंतर्गत बात कहें तो हमारा अभी सैटरडे को लास्ट क्लास हमारी हुई थी, जिसमें हम लोगों ने क्या है भारत की नदियों के बारे में पढ़ा। और भारत की नदियों की वो जो परसों यानी सैटरडे को जो क्लास थी वो लास्ट थी, क्योंकि हम लोगों ने इससे पहले रिवर्स के बारे में कम से कम हमने रिवर्स के ऊपर यानी जो अगर बात करें भारत की नदियों के बारे में अगर हम बात करें तो हमने कम से कम उसके ऊपर कम से कम बारह से तेरह क्लास ली है। उसका रीज़न ये है क्योंकि हमने उसको बहुत सारा डिटेल में कवर करने की कोशिश की है, ठीक है। तो उसको हम लोगों ने बहुत डिटेल में कवर किया, क्योंकि ये जो कोर्स है अगर हम इसकी बात करें तो ये प्री कम मेंस यानी UPSC, UPPCS pre cum mains को लेकर <coughs> एकदम उसी तरीके से डिजाइन किया गया, ठीक है। तो हम लोग उसी अकॉर्डिंग पढ़ रहे हैं। तो थोड़ा सा जो कह लें कि जो टॉपिक्स है या जो भी चैप्टर्स हैं वो थोड़े ब्रॉड रहेंगे, आपकी अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करेंगे और आपको जो है क्वेश्चन आप आसानी आसानी से कर पाएंगे, ये हमारा मकसद है। तो इस तरीके से जो है कोर्स को मैंने डिज़ाइन किया हुआ है और बहुत ही डिटेल से कोर्स को कवर कर रहे हैं, ठीक है। तो आज हम लोग जो है, जो आज का जो टॉपिक्स है, आज जो हम लोग पढ़ेंगे वो है भारत के जलप्रपात। ये हालांकि ये मेंस का टॉपिक्स नहीं है, बट क्या है कि ये जैसे पीसीएस है, यूपीपीसीएस है, या आपके और भी आरओ ए आर ओ हैं, या और भी जो छोटे छोटे एग्जाम होते हैं उनमें जो है इनसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आपसे पूछा जा सकता है कि मान लो कोई जलप्रपात है वो किस नदी पर है या किस राज्य में है, ये सारा कुछ उससे पूछा जा सकता है। तो आज हम लोग वही टॉपिक को कवर करेंगे, ठीक है। तो हम लोग देखो, मैं आपको बता दूं, जैसे कि मैंने जब आपको ज्योग्राफी पढ़ाना शुरू किया था तब मैंने आपसे बताया था कि ज्योग्राफी में मेनली हम लोग तीन चीज़ पढ़ते हैं। एक होता है दोस्तों लिथोस्फीयर, जिसको हम लोग स्थल खंड बोलते हैं, यानी जो स्थल से जुड़ी हुई चीज़ें होंगी, जैसे हम लोग पहाड़, पर्वत, मैदान और भी चीज़ें जो होती है वो पढ़ते हैं। सेकंड हम लोग देखते हैं कि हमारे पास क्या होता है, हमारे पास एक वाटर बॉडीज होती है, यानी जो जल होते हैं। तो जैसे इन जिनमें हम पढ़ते हैं कि हमारे भारत में तो क्या है, नदियां हैं, क्योंकि ये एक महासागर, हिंद महासागर है, तो वो हम लोग जब हम लोग वर्ल्ड ज्योग्राफी पढ़ते हैं तो वहाँ पढ़ते हैं। बट हमारे अगर भारत के अंदर देखें तो अगर जल के स्रोत के रूप में अगर हम देखें तो हमारे पास क्या है, नदियाँ हैं, जलप्रपात हैं और झील हैं, तो इनको हम लोग पढ़ते हैं। तो हम लोग अब क्या कर रहे थे, हम लोग वाटर वाला कम जो है टॉपिक्स कर रहे थे और उससे पहले हम लोग स्थल खंड वाला कवर कर चुके हैं। और तीसरा जो होता है वो है क्लाइमेट, यानी वायुमंडल। अगर हम वायुमंडल में बात करें जिसमें हम लोग बहुत सारा विंड पैटर्न है, भारत की जलवायु है, मानसून जो जिसको बोलते हैं, ये सारा कुछ पढ़ते हैं, बादल कैसे बनते हैं, कैसे सारी चीज़ें हम लोग इसमें कवर करते हैं। तो ये है आगे आने वाला टॉपिक्स। तो अब आप समझ रहे हैं कि हम ज्योग्राफी को तीन पार्ट में बांटते हैं मेजरली अगर हम देखा जाए तो ये सारी चीज़ें करते हैं, ठीक है। तो आज का हम लोग दोस्तों टॉपिक शुरू करते हैं। और मैं आपको बता दूं कि जैसे कि मैंने आपसे जब जो, जो नदियां जब मैं पढ़ा रहा था तब मैंने आपसे कहा था कि जो नदियों पर स्थित नगर हैं वो उनकी हम अलग से क्लास लेंगे, बट मुझे ऐसा जान लग रहा है कि उसकी क्लास लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं आपको क्या करूंगा, जो मेरा यूट्यूब सॉरी जो मेरा व्हाट्सएप ग्रुप है eight eight four zero four eight six three zero nine. इस पर आप या तो मैसेज कर दीजिएगा। वैसे तो मैं इसी जो आज की जो क्लास है इसी के क्लास के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक्स कर दूंगा शेयर, ये व्हाट्सएप ग्रुप है, ठीक है। तो मैं क्या करूँ, तो आप लोगों को क्या उसमें जोड़ जा जुड़ जाना है, जो भी देख रहे हैं या जो जुड़े नहीं हैं अभी तक। और मैं क्या करूंगा, वो जो आज पीडीएफ है, जो भारत की सॉरी जो भारत के प्रमुख नगर हैं, जो किसी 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 ना किसी नदी पर जो बने हुए हैं, उनको हम क्या करेंगे, उनकी एक आपको एक पेज का है पूरा पंद्रह से बीस ऐसे इक्कीस बाईस शहर हैं जो आपको मेनली याद करने हैं, मैं उसकी आपको पीडीएफ दे दूंगा, ठीक है। तो आप क्या है उसको वहां से नोट्स कर लीजिएगा, ठीक है, तो आपका बन जाएगा। उसकी क्लास लेने की, क्योंकि वो फैक्चुअल है, उसमें कुछ मुझे ऐसा बताना नहीं है कि मैं आपको अलग से कुछ ऐसा कुछ कराऊँ, ठीक है। तो आपका काम बस यही है कि आप ग्रुप में जुड़ जाएं, या तो इस नंबर पर मुझे मैसेज करें कि सर मैं आपकी वीडियो देखता हूँ और मुझे क्या है ग्रुप में ऐड कर दीजिए, तो मैं वहाँ से ऐड कर दूंगा। या तो आप क्या करेंगे, मैं लिंक दूंगा आपको इसी चैनल इसी क्लास के डिस्क्रिप्शन लिंक में, आप वहां से जाके भी उसको ले लीजिएगा, ठीक है। और मैं आपको ये भी बता दूं, जो भी नए हैं, इससे पहले बहुत सारी क्लासेस हो चुकी हैं, उनको दोस्तों क्या है कि पीछे की क्लास भी देखते चलना है। और भी चीज़ें जैसे मैं बता दूं आपको, मैं इसी का लिंक जैसे जो प्लेलिस्ट है, आप जब सर्च करेंगे तो आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। प्लेलिस्ट कौन सी आपको देखनी है तो मैं बता दूं, कंप्रीहेंसिव इंडियन ज्योग्राफी की जो प्ले लिस्ट है उस पर आपको जाके क्लासेस देखनी है। हमको लग रहा है एटलीस्ट चवालीस पैंतालीस क्लासेस उसमें हो चुकी हैं, आपको वो उससे आज से पहले की वो आपको देखना है, और उसकी भी मैं आपको लिंक आज प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है, इसी डिस्क्रिप्शन लिंक, ठीक है। तो आपका काम है ये सारे काम आपको करते रहना है साथ साथ में, तो आपको ज्योग्राफी अच्छे से सारी कुछ समझ में आ जाएगी। बाकी जो तो कर रहे हैं मेरे साथ उनको तो पता ही, ठीक है। तो चलिए फिर हम आज का टॉपिक शुरू करते हैं। आज थोड़ा सा देखो, मैं दो दिन बाद क्लास ले रहा हूँ क्योंकि मुझे शादी में जाने के चक्कर में थोड़ा सा मैं ले नहीं पाया हूँ। संडे को तो वैसे भी संडे को मैं शादी में बिजी था कल भी, तो इस वजह से मैं नहीं ले पाया क्लास। तो आज मैं ले रहा हूँ, तो आज मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ कि क्या क्या करना है, ठीक है। तो आपको मैं जो नदियों पर बसे जो शहर है मुख्य मुख्य, मैं आपको उसकी पीडीएफ दे दूंगा, कहाँ पे, व्हाट्सएप ग्रुप पे, तो आप लोग वहाँ से जुड़ जाइएगा, ठीक है। तो बस और करना क्या है, बस उसको एडिटरी जैसे मैंने लिखा है उस पर आपको वैसे कॉपी में बना लेना है, ठीक है। तो चलिए हम टॉपिक शुरू करते हैं। तो हमारा आज का जो टॉपिक है वो है भारत के भारत के जलप्रपात। जलप्रपात मतलब क्या होता है, waterfalls, प्रपात है ना, waterfalls of india, ठीक है, भारत के जलप्रपात। तो हमको आज का ये टॉपिक करना है, ठीक है। इसमें भी कुछ ज़्यादा नहीं, फैक्चुअल है, बट मैं इसमें कुछ कुछ चीज़ें आपको बताऊंगा, थोड़ा सा आपको हिंट दूंगा कि कैसे याद करना है, किस तरीके से आपको waterfall कौन सी किस नदी पर आपको इशारा कुछ मैं थोड़ा सा ट्रिक के माध्यम से थोड़ा बताने की कोशिश करूंगा, आपको उस तरीके से पढ़ना है, ठीक है। तो मेरे साथ साथ आप करेंगे क्या, नोट्स बनाते चलना है, जैसे कि सब लोग जानते हैं मेरे साथ जो पढ़ते हैं, एक एक चीज़ आप लोग नोट करेंगे मेरे साथ। तो आप लोग क्या करेंगे, कॉलम बनाएंगे, पेज पे तीन कॉलम बनेंगे। पहला यहाँ पे आप डालेंगे जलप्रपात, ठीक है। एक पूरे पेज पर बनाइएगा, अलग से पेज पर, ठीक है। उस जो पेज जहां तक आपने लिखा है, जो पुराने जहां तक लिखा है उससे उसको छोड़ के अगले पेज में इसको बनाइएगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक तरफ आप लिखेंगे जलप्रपात, फिर बीच में लाइन खींचेंगे इस तरीके से, और इधर लिखेंगे दोस्तों नदी, किस नदी पर है ये देखेंगे। फिर इधर एक और कॉलम बनाएंगे और उधर लिखेंगे दोस्तों राज्य, किस राज्य में है। अगर कोई राज्य का कोई स्पेशल प्लेस है तो वो भी हम लोग लिख लेंगे, तो स्थान भी डाल लें, ठीक है। राज्य करके ब्रैकेट करके स्थान, मान लो राज्य में कोई स्थान ब्रैकेट वो है तो उसको हम लोग स्थान भी उसको लिख लेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप तीन कॉलम बना लीजिए, ठीक है, अपनी कॉपी पे, और एक एक करके हम लोग लिखते चलेंगे। तो सबसे पहले तो पहला जो जलप्रपात है आप मेरे साथ साथ लिखेंगे, ठीक है। सबसे पहला जो जलप्रपात उसका नाम है जोग, ठीक है, जोग जलप्रपात, जिसको दोस्तों क्या बोलते हैं, महात्मा गांधी भी इसको जलप्रपात ही बोला जाता है, महात्मा गांधी, या इसी को दोस्तों गौरसप्पा भी बोलते हैं, गौरसप्पा, ठीक है। इसी को दोस्तों क्या बोलते हैं, सॉरी गौरसप्पा नहीं, जोग जलप्रपात या महा-, महात्मा गांधी जलप्रपात, ठीक है। तो ये है कहाँ पर दोस्तों, तो ये जो है ये आपको मैं बता दूं तो ये शरावती नदी पर है। कहाँ पर है दोस्तों, शरावती नदी। ये इंपॉर्टेंट है, मैं अभी बताऊंगा क्यों इंपॉर्टेंट है। शरावती नदी पर है। सेकंड, ठीक है, सेकंड क्या हो गया, गोर जोग या महात्मा गांधी जलप्रपात, शरावती नदी, और राज्य कौन सा है दोस्तों, ये कर्नाटक। इंपॉर्टेंट क्या है इसमें, तो ये मैं बता दूं, ये जो जलप्रपात है इसकी थोड़ा आप लोग थोड़ा सा क्या कर लीजिएगा, एक, एक 225 मीटर इसकी ऊंचाई है, ठीक है। ये बात तो पहले आपको याद रखना है, मीटर। दूसरी चीज आपको ये याद रखना है कि ये भारत का सबसे ऊंचाई पर स्थित जलप्रपात है, ठीक है। तो कौन सा जलप्रपात भारत की ऊंचाई पर सबसे सब, भारत, सबसे ऊंचा जलप्रपात है भारत का, तो जोग या महात्मा गांधी जलप्रपात, जो किस नदी पर है, शरावती नदी पर, और किस राज्य में है, तो कर्नाटक में, ठीक है। तो ये याद रखना है, और इसकी ऊंचाई याद रखना है क्योंकि सबसे ऊंचा है तो कभी-कभी इसकी ऊंचाई पूछा जा सकता है, तो 225 मीटर ये ऊंचा है, ठीक है। और किसी की आपको ऊंचाई याद नहीं रखनी, तो ये याद रखना है कि भारत का सबसे ऊंचाई पर स्थित जलप्रपात है, ठीक। सेकंड हमको दोस्तों हम लिखेंगे एना जलप्रपात। एना, एना जलप्रपात दोस्तों क्या है, कौन सा, एना, एना जलप्रपात, जलप्रपात, और किस नदी पर है, तो ये दोस्तों एना ही नदी पर है। किस नदी पर है, तो ये एना नदी पर है, एना नदी, ठीक है, एना नदी। और ये है कहां पर दोस्तों, तो ये महाबलेश्वर कर, ये कहां है, महाराष्ट्र में। महाभारत, महाराष्ट्र में एक स्थल मैंने आपको पढ़ाया है महाबलेश्वर। ये महाबलेश्वर क्या है, तो, तो दोस्तों एक चोटी है महाराष्ट्र में, ठीक है, मैंने आपको पढ़ा रखा है ये महाबलेश्वर। तो महाराष्ट्र के महाबलेश्वर एक पर्वत है, उसी में ये जलप्रपात निकलता है। कौन सा, एना जलप्रपात। किस नदी पर, एना नदी पर, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं यहाँ पे। तो थर्ड जो है, थर्ड हमको याद रखना है दोस्तों क्या, तो थर्ड याद रखना है दोस्तों हुंडरू जलप्रपात। हुंडरू, हुंडरू जलप्रपात। और ये है कहाँ पर दोस्तों? तो ये दोस्तों हुंडरू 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 जलप्रपात जो है वो है कहाँ पर, उसकी अगर हम बात करें तो वो दोस्तों है जाके दोस्तों अगर हम बात करें स्वर्ण रेखा नदी पर। किस नदी पर? स्वर्ण रेखा नदी, ठीक है, स्वर्ण रेखा नदी। और अगर हम राज्य की बात करेंगे तो ये दोस्तों झारखंड में, कहाँ पर है मेरे दोस्तों? झारखंड में, ठीक है। हुंडरू के बाद दोस्तों फोर्थ आप लिखेंगे शिव समुद्रम जलप्रपात। कौन सा? मैंने ये लिखा भी चुका हूं, शिव समुद्रम समुद्रम जलप्रपात, ठीक है। और ये नदी कौन सी है? तो ये दोस्तों कावेरी नदी पर है, ये मैंने आपको लिखाया है। और ये किस राज्य में है? तो ये कर्नाटक में है, ठीक है, ये कर्नाटक में। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पेपर में पूछा जा चुका है। तो शिव समुद्रम जलप्रपात दोस्तों कावेरी नदी पर, कावेरी नदी पर दोस्तों, और किस राज्य में? तो कर्नाटक, ठीक है। इसके बाद दोस्तों फिफ्थ जो है गौतम धारा, सॉरी गौतम धारा, गौतम धारा या जोना जलप्रपात, ठीक है। गौतम धारा या जोहना जलप्रपात किस नदी पर है? तो दोस्तों थोड़ा सा इसको देखेंगे, ये नदी का मैं आपको आपको एक लिंक करके बताऊंगा। रारू नदी पर है, रारू नदी पर है। और राज्य कौन सा है? तो ये झारखंड है, ठीक है। अभी थोड़ा सा लिखेंगे फिर मैं इसको समझाऊंगा कैसे आपको याद रखना है इसको। इसको याद रखने का एक तरीका है दोस्तों, गौतम धारा, धारा रा आखिरी में आ रहा है, रा और रारू, रा रू, रा रू, गौतम धा रा रू, यानी धारा रू रारू नदी पर। तो आपको याद रखना है धारा रा आखिरी मारा तो रारू नदी पर स्थित झारखंड में, क्योंकि झारखंड में कई छोटे छोटे जलप्रपात हैं जो कंफ्यूजन करते हैं। जैसे मैंने आपको हुंडरू पढ़ाया तो कुछ हुंडरू किस नदी पर है? तो वो स्वर्ण रेखा नदी पर। राज्य कौन सा है? तो झारखंड। इसी तरीके से याद रखना है गौतम धारा, गौतम धारा जलप्रपात जो है धारा रारू रू और झारखंड में, ठीक है। गौतम धारा के बाद दोस्तों छठा फिर लिखेंगे दोस्तों साडनी, साडनी जलप्रपात, साडनी जलप्रपात, ठीक है। ये कहां पर है? ये दोस्तों साडनी, अभी मैं लिख देता हूं फिर आप इसको भी समझाऊंगा, शंख नदी पर, शंख नदी पर। और ये है कहां पर? ये भी दोस्तों झारखंड में, झारखंड में, ठीक है। तो देखो साडनी, सा और शंख, सा शंख, सा शंख, तो ऐसे आपको मैचिंग करके थोड़ा पढ़ना, क्योंकि रारू, गौतम धारा और इनमें कंफ्यूजन रहता है कि किस नदी पर, तो याद रखना सा से शंख होगा, साडनी शंख नदी पर, और झारखंड आपको याद हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। रिवर में ही थोड़ा कंफ्यूजन रहेगा, तो गौतम धारा रा से रारू हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज आपको याद रखना है। तो आपको ये साडनी जलप्रपात शंख नदी पर झारखंड में, ठीक है।
इसके बाद सातवां गोकक जलप्रपात, क्या नाम है इसका? गोकक, गोकक। और ये नदी कौन सी है? तो गोकक ही नदी है, ठीक है। गोकक जलप्रपात गोकक नदी पर, गोकक नदी पर, ठीक है। और ये है कहाँ पर? तो ये कर्नाटक में दोस्तों, ठीक है। ये कहाँ पर है? तो ये कर्नाटक में। कहाँ पर है? कर्नाटक में, ठीक है। तो गोकक जलप्रपात गोकक नदी पर कहाँ है? कर्नाटक। तो ये सात लिखे पहले आपने, फटाक से लिखे इसको जल्दी जल्दी, फिर मैं इसको थोड़ा सा मिटाल के ऊपर और लिखूंगा, ठीक है। तो ये हुए। चलिए अब मैं मिटा लूँ इसको, मैं मिटाल रहा हूँ इनको, मिटाल के अभी आप लोग नीचे और लिखेंगे, अभी अभी तो दो तीन चार पांच और लिखने हैं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट, ठीक है। ये हो गया। इसके बाद दोस्तों एक और है, आठवां है नंबर, क्या नाम है उसका? पाइकारा। ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसका इंपॉर्टेंट मैं इसलिए बताऊंगा। पाइकारा जलप्रपात, जलप्रपात, और है कहाँ पर? तो ये पाइकारा नदी पर है। बहुत सारे नदियों जो जलप्रपात है वो नदियों के नाम से ही पाइकारा नदी पर है। और यह है कहाँ पर? तो ये दोस्तों है नीलगिरी पर्वत पर। अगर हम किसी एक राज्य में नहीं है, ये नीलगिरी पर्वत पर है, नीलगिरी पर्वत, ठीक है। तो ये याद रखना ये नीलगिरी पर्वत में है। और ये है कहाँ पर दोस्तों? ये पाइकारा नदी पर, पाइकारा जलप्रपात जो है नीलगिरी पर्वत पर, ठीक है। सेकंड है दोस्त, सातवां है, आठ नवा है दोस्तों चुलिया जलप्रपात, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, चुलिया जलप्रपात, ठीक है, ये भी पूछा जा चुका है। और ये याद रखना ये है कहाँ पर? तो ये चुलिया, और किस नदी पर है दोस्तों? तो चंबल नदी पर, चंबल नदी। और ये राज्य कौन सा है? तो दोस्तों इसमें राज्य में राजस्थान आएगा, मध्य प्रदेश नहीं, ठीक है, राजस्थान याद रखना है। सबसे देखो चुलिया चंबल, चुलिया, चा से चंबल, चा से चंबल और चा से चुलिया, ठीक है। तो चुलिया जलप्रपात जो है चंबल नदी पर है, ठीक, ये भी याद है, कोई दिक्कत नहीं इसी में। फिर इसके बाद दसवां दोस्तों याद रखेंगे पुनासा जलप्रपात, पुनासा जलप्रपात, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। और ये है कहाँ पर? तो ये किस नदी पर दोस्तों? तो ये नर्मदा नदी पर है, नर्मदा नदी। और ये किस राज्य में है? तो ये दोस्तों मध्य प्रदेश, ये मध्य प्रदेश का दोस्तों एक जिला है जबलपुर, ठीक है, मध्य प्रदेश का एक जिला है जबलपुर, जो आपको मध्य प्रदेश के ईस्टर्न पार्ट में मिलेगा। जबलपुर एक जो जिला है वहीं पर दोस्तों क्या है, पुनासा जलप्रपात है जो नर्मदा नदी पर है और जो मध्य प्रदेश में। ये याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है पुनासा जलप्रपात, क्योंकि नर्मदा नदी के दो इंपॉर्टेंट जलप्रपात आपको याद रखना है, एक तो धुआंधार जलप्रपात और दूसरा पुनासा, ठीक है।
ग्यारहवा है दोस्तों धुआंधार, धुआंधार जलप्रपात, ठीक है, धुआंधार जलप्रपात। और ये कहाँ पर है, तो ये भी दोस्तों नर्मदा नदी पर है, मैं इसको लिखा भी चुका हूँ नदियों में। और जो है राज्य कौन सा है, तो ये मध्य प्रदेश, ठीक है, मध्य प्रदेश। तो ये दोस्तों कुछ दोस्तों क्या है इंपॉर्टेंट जलप्रपात है, आपको इतने करने हैं, यानी ग्यारह जलप्रपात हैं, ग्यारह बारह, आपको उनको बस इतने ही याद रखने हैं। अगर आप इतने याद कर ले गए तो आपको इस टॉपिक से यानी जलप्रपात में इससे जहां बाहर आपको क्वेश्चन नहीं मिलेगा। सबसे बड़ा कौन सा है ये याद रखना है, कौन सी नदी पर है याद रखना है। तो सबसे ऊंचाई पर स्थित जलप्रपात कौन सा है, तो जोग जलप्रपात, या जिसको महात्मा गांधी जलप्रपात बोलते हैं, या जिसको गरसोप्पा जलप्रपात भी बोलते हैं, ठीक है, ये भी याद रखना है, उसका नाम गरसोप्पा जलप्रपात भी है। और कितनी ऊंचाई पर है, तो दो सौ पच्चीस मीटर में। और किस नदी पर है, तो शरावती नदी पर। और किस राज्य में है, तो कर्नाटक। तो ये सारा कुछ आपको फैक्ट याद रखना है इन जलप्रपात के बारे में, ठीक है। और अब हमारा जो है, अब जो वाटर से रिलेटेड यानी जो वाटर बॉडी से रिलेटेड जो एक टॉपिक्स रह गया वो है झील, भारत की महत्वपूर्ण झील एवं, है ना। तो झीलों को हम लोग कल करेंगे और झीलों को बहुत डिटेल से करेंगे, क्योंकि क्या है कि मान लो कभी-कभी क्या होगा कि उसमें क्वेश्चन थोड़े असर्शन रीजनिंग में पूछे जाते हैं, कौन से खारे पानी की झील है, कौन से ताज़े पानी की झील है, और कौन सी लेगून झील होती है, कौन कयाल जिसको क्या बोलते हैं। तो ये सारा कुछ जानने के लिए हम लोग कल का वेट करेंगे, ठीक है। तो हम लोग कल, शायद मैं कल क्लास ना ले पाऊँ, अगर मुश्किल है मुझे लग रहा है, क्योंकि कल मेरा पेपर है। अगर मैं कल नहीं ले पाया, अगर मैं जल्दी आ गया पेपर देकर, हालांकि मुझे तो नहीं लगता मैं आ पाऊँगा टाइम से, तो अगर आ गया तो क्लास होगी, अदरवाइज़ कल क्लास तो मुझे पॉसिबल नहीं लग रही है, ठीक है। बट मैं हर संभव प्रयास करूंगा कि कल क्लास हो। आज भी मुझे पास टाइम नहीं था, बट मैंने आज माना नहीं, ठीक है। तो कल हम हर संभव प्रयास करेंगे, बट हमको ऐसा लग नहीं रहा कि कल क्लास हो पाएगी, मगर होगी तो मैं ज़रूर डाल दूंगा दोस्तों, टाइम मिलेगा तो पक्का डालूंगा, ठीक है। तो कल के लिए दोस्तों थोड़ा क्षमा चाहता हूँ। बाकी आज मुझे, मैंने सोचा ये आज एक टॉपिक है, इसको जरूर करा दें, बीस पच्चीस मिनट का टॉपिक था तो इसको मैंने कवर करा दिया, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया दोस्तों, ये कुछ ऐसा इसमें मैंने नहीं बताया क्योंकि ये कुछ ऐसा लॉजिकल टॉपिक्स नहीं है, इसमें कुछ ज़्यादा फैक्चुअल, सारी कुछ फैक्चुअल ही डाटा था, तो मुझे थोड़ा सा मुझे फैक्चुअल में खुद ही मैं थोड़ा कच्चा रहता हूँ, मुझे समझाने वाली चीज़ें मुझे ज़्यादा अच्छे समझ में आती है, अच्छी लगता है पढ़ाने में, ठीक है। तो ये टॉपिक भी ज़रूरी है क्योंकि क्वेश्चन आते रहते हैं, यूपी पीसीएस हो या और भी जो पेपर्स हैं, हालांकि यूपीएससी में तो ये कुछ पेपर इससे रिलेटेड नहीं आ सकता है, हाँ वो ये पूछा सकता है, असर्शन रीजनिंग में पूछा जा सकता है, वो अलग क्वेश्चन बन सकते हैं, बट ज़्यादातर वनडे एग्जाम में इन सारे का बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, आप लोग ये समझते होंगे, ठीक है। तो चलिए हम आज यहीं तक रखते हैं, और हाँ, आपको अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें एंड सब्सक्राइब करें दोस्तों, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो।
ठीक है। और दोस्तों शेयर करना ना भूलें, आप लोग शेयर करें ताकि और लोग देखें तो मुझे भी लगेगा कि देखो मुझे क्या है कि मैं लगभग हमें लग रहा है आठ नौ महीने दस ग्यारह महीने मुझे वीडियो बनाते हुए, बट लोग मुझे ऐसा लग रहा है कि लोग देख नहीं रहे मेरी वीडियो, तो मुझे थोड़ा सा लगता है कि मैं पता नहीं क्या अच्छा नहीं लग रहा कंटेंट। मैं इसीलिए दोस्तों बहुत डीप पढ़ा रहा हूँ, और डीप मुझे लग रहा है कि लगता है मैं ज़्यादा पढ़ाता हूँ तो लोगों को समझ में नहीं आता, ऐसा मुझे कभी कभी फील होता है, क्योंकि यूट्यूब में मैं देख रहा हूँ कि लोग उच हल्का हल्का पढ़ाते हैं और उनके व्यूज़ बहुत बढ़ रहे हैं, बहुत लोग देख रहे हैं उनको, और मुझे मैं जब इतना डीप पढ़ाता हूँ तो मुझे ऐसा लग रहा है कि मुझे लग रहा है कि मुझे भी उसी पटरी पे आ जाना चाहिए कि हल्का हल्का पढ़ाओ ताकि बच्चों को मनोरंजन लगेगा, उसके समझ में आएगा और पेपर में मिले ना मिले क्या फ़र्क पड़ता है। बट मैं नहीं ऐसा करना चाहता हूँ, इसी वजह से मैं इतना डीप में लगा रहता हूँ। और मैं आपको ये भी बताता हूँ कि चाहे भले मेरे में दस ही लोग देखें, बट मैं जब तक पढ़ाऊँगा यूट्यूब पर तब तक इसी ईमानदारी से और इतना ही डीप जितना मैं अभी तक पढ़ा रहा हूँ उतने वैसे ही लगा रहूँगा, ठीक है। बस आप लोग थोड़ा सा सपोर्ट कर दें, आप थोड़ा सा सब्सक्राइब जो भी हैं जो देखते हैं वो सब्सक्राइब कर लें चैनल को, और जो भी देखते हैं दोस्तों अपने यारों को और सारी चीज़ों को मतलब शेयर करते रहें ताकि और लोग भी देखें, तो थोड़ा सा मुझे भी लगे कि हाँ लोग देख रहे हैं तो मुझे और भी चीज़ें करनी चाहिए, है ना, और भी मैं इंप्रूवमेंट अगर चाह कोई कर होगा करने वाला तो आप बताएं, मैं वो भी करूँगा, ठीक है। तो बाकी सब चीज़ें चलती रहती हैं, आप लोग बस लगे रहें, ठीक है। तो चलिए फिर दोस्तों हम आज यहीं तक रखते हैं, बाकी कल मिलेंगे, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। कल मतलब अगर हो पाया पॉसिबल तो, अदरवाइज परसों तो मिलना ही मिलना है अपने टाइम से, ठीक है। तो चलिए फिर हम लोग आज यहीं तक रखते हैं, बाकी कल परसों जब भी कल अगले नेक्स्ट डे मिलेंगे, तो तब तक के लिए ध्यान रखिए अपना, और बाय, नमस्ते, जय हिंद दोस्तों।